हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब पेज पर स्वागत है। गाइस आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा बारह की भौतिक विज्ञान एक नए टॉपिक की। प्यारे बच्चों आज की टॉपिक है नाभिक की संरचना। नाभिक की संरचना के अंतर्गत हम लोग नाभिक की त्रिज्या, नाभिक की आकृति, नाभिक का घनत्व, उसके बाद नाभिक का वर्गीकरण। प्यारे बच्चों नाभिक के वर्गीकरण में समस्थानिक, समभारिक, समन्यूट्रॉनिक आदि टॉपिकों का आज की क्लास में हम लोग अध्ययन करेंगे प्यारे बच्चों, और बिल्कुल आसान भाषा में। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम कुछ पुरानी बातों को याद करते हैं। पुरानी बातें क्या थी? रदरफोर्ड ने जब अल्फा प्रकीर्णन का प्रयोग कराया था, रदरफोर्ड ने अल्फा प्रकीर्णन के प्रयोग से यह निष्कर्ष निकाला प्यारे बच्चों कि जो अल्फा कण होता है जब वो नाभिक के सीधे से टकराता है तो टकराने के बाद वो अल्फा कण न तो नाभिक से तिरछा न तो अपने पथ से विचलित होता है, न तो नाभिक को पार कर पाता है। अर्थात वो सारी वो जो सारी अल्फा कणें हैं वो उसी मार्ग में वापस लौट जाती हैं जिस मार्ग से आई रहती हैं। ये सारा चीजें हमने भैया पिछले वाले वीडियो में बात कर लिया प्यारे बच्चों। तो वहां से एक चीज ये निष्कर्ष निकला था कि जो परमाणु का समस्त धनावेश होता है वो परमाणु के केंद्र में या परमाणु के अंदर एक छोटे जगह पर एक सूक्ष्म स्थान पे केंद्रित है। मिला जुला के आपको इतना याद रखना है कि रदरफोर्ड के अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग के द्वारा यह निष्कर्ष निकला कि परमाणु का समस्त धनावेश परमाणु के केंद्र में क्या होता है, स्थित होता है। तो उसी केंद्र को हम नाभिक कहते हैं। आज उसी नाभिक की हम लोग क्या करने चल रहे हैं, त्रिज्या निकालने चल रहे हैं प्यारे बच्चों। तो चलिए नाभिक की हम त्रिज्या ज्ञात करेंगे पहले। आज नाभिक की त्रिज्या के लिए हम लोग जानते हैं कि अल्फा प्र, अल्फा प्रकीर्णन के प्रयोग से यह निष्कर्ष निकला था, अल्फा प्रयोग के प्रकीर्णन से यह निष्कर्ष निकला था प्यारे बच्चों कि जो नाभिक का आयतन होता है, जो नाभिक का आयतन होता है ना, वो किसके अनुक्रमानुपाती होता है, द्रव्यमान संख्या के तृतीय घात के समानुपाती। तो गाइस ध्यान से देखिएगा, अब हमारी क्या टॉपिक है प्यारे बच्चों, नाभिक की जो है त्रिज्या। अब नाभिक की जो त्रिज्या होती है, अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग से यह निष्कर्ष निकला कि किसी भी परमाणु के नाभिक की त्रिज्या, किसी भी परमाणु के नाभिक की जो त्रिज्या होती है वो किसके समानुपाती होता है, द्रव्यमान संख्या ए के समानुपाती होता है। क्या आप इतनी बात समझ पा रहे हैं प्यारे बच्चों? अल्फा प्रकीर्णन के प्रयोग से रदरफोर्ड के या अल्फा प्रकीर्णन, अल्फा प्रकीर्णन के क्या प्यारे बच्चों, अल्फा प्रकीर्णन के प्रयोग से, के प्रयोग से यह निष्कर्ष निकला, अल्फा प्रकीर्णन के प्रयोग से यह निष्कर्ष निकला कि, यह निष्कर्ष निकला कि यह निष्कर्ष निकला कि जो नाभिक का आयतन होता है, नाभिक का जो आयतन होता है प्यारे बच्चों, नाभिक का, नाभिक का आयतन, नाभिक का आयतन अनुक्रमानुपाती होता है या समानुपाती होता है द्रव्यमान संख्या के। किसके? द्रव्यमान संख्या के। ध्यान से, ध्यान से देखिएगा प्यारे बच्चों, द्रव्यमान संख्या के क्या होता है? अनुक्रमानुपाती होता है। अब नाभिक के आयतन को अगर हम V से व्यक्त करते हैं तो V प्रोपोर्शनल होता है द्रव्यमान संख्या कैपिटल A से अगर हम व्यक्त कर रहे हैं तो V प्रोपोर्शनल होता है A। अब नाभिक क्या होता है? गोला होता है प्यारे बच्चों, तो गोले का आयतन हम जानते हैं V इक्वल टू हो जाएगा यहाँ पर चार बटे तीन, क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? चार बटे तीन पाई आर क्यूब, जहां आर क्या है? नाभिक की क्या है? त्रिज्या है। तो आर क्या है? नाभिक की त्रिज्या है। प्रोपोर्शनल क्या हो जाएगा? ए। अब इस प्रोपोर्शनल को हटाएंगे, इस नियतांक को हटाएंगे प्यारे बच्चों, तो क्या पर यहां पर एक लगाएंगे, इस प्रोपोर्शनल को हटाएंगे तो एक नियतांक का उपयोग करेंगे जिसे हम are not कहते हैं। प्यारे बच्चों क्या कहते हैं? Are not कहते हैं। तो क्या हो जाएगा? चार बटे तीन pi r cube equal to R into क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा। इतनी बात आप समझे। अब ध्यान से अगर देख पा रहे होंगे तो यहां से जो चार बटे तीन पाई है ये भी एक प्रकार का नियतांक है, और जो ये आर है वो भी यहां पर एक प्रकार का क्या है? नियतांक है। आर को हम हम लोग कौन सा नियतांक कहते हैं प्यारे बच्चों जानते? आर को हम कहते हैं प्यारे बच्चों अनुभाविक नियतांक। कौन सा नियतांक कहते हैं प्यारे बच्चों? अनुभाविक नियतांक। कौन सा नियतांक कहते हैं? Are not को यहां पर, यहां हम are not दिखा रहे हैं क्योंकि ये आर दोनों सेम हो जा रहा है, तो ये are not हो गया। तो प्यारे बच्चों जहां जो ये are not होता है वो क्या होता है? अनुभाविक नियतांक होता है। क्या होता है? अनुभाविक नियतांक होता है। ये सभी परमाणुओं के लिए जो होता है समान होता है। प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा, ये क्या होता है? अनुभाविक नियतांक होता है, जिसकी वैल्यू होती है एक दशमलव पांच गुणित दस घाते माइनस पंद्रह मीटर। ध्यान से देखिएगा, इसकी जो वैल्यू होती है वो एक दशमलव पांच गुणित दस घाते माइनस पंद्रह मीटर होता है। ध्यान से देखिएगा, इसे हम कभी-कभी फर्मी में भी बदलना चाहें तो ये कह सकते हैं कि एक दशमलव पांच फर्मी होता है। प्यारे बच्चों एक दशमलव पांच फर्मी, क्या? एक दशमलव पांच फर्मी। ध्यान से देखिएगा, क्या? एक दशमलव पांच फर्मी, एक फर्मी बराबर होता है दस घाते माइनस पंद्रह मीटर।
एक फर्मी बराबर क्या होता है, दस घाते माइनस पंद्रह मीटर, इसलिए इसे हम एक दशमलव पांच फर्मी भी कहते हैं। इस बात को आप ध्यान से समझिएगा, ठीक। जो आपका अनुभाविक नियतांक है वो एक दशमलव दो गुणे दस घाते माइनस पंद्रह मीटर होता है, और अगर हम इसको फर्मी में बदल दें प्यारे बच्चों तो इसे हम एक दशमलव दो फर्मी भी लिख सकते हैं, क्योंकि एक फर्मी बराबर होता है दस घाते माइनस पंद्रह मीटर होता है। ध्यान से देखिएगा, अब हमको क्या ज्ञात करना था, नाभिक की त्रिज्या ज्ञात करनी थी। क्या ज्ञात करना था प्यारे बच्चों, नाभिक की त्रिज्या। तो नाभिक की त्रिज्या आप यहां पर देखिए, ये आर जो है ये क्या है, ये नाभिक की त्रिज्या है। अब आप देखिए ये भी नियतांक है, ये भी नियतांक है, तो हमसे इनसे मतलब नहीं है। यहां देखिए जो ए है वो क्या है, द्रव्यमान संख्या है। तो हम यहां से ये कह सकते हैं कि जो ये नाभिक की त्रिज्या है वो द्रव्यमान संख्या पे क्या रिलेशन दिखा रहा है, ये देखिए यहां से, तो यहां से क्या रिलेशन मिलेगा प्यारे बच्चों, ये ध्यान से देखिएगा। तो जो नाभिक की त्रिज्या का क्यूब है, नाभिक की त्रिज्या का जो क्यूब है, आर क्यूब प्रोपोर्शनल क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा प्यारे बच्चों, या R cube equal to directly अगर हम लिख रहे हैं प्रोपोर्शनल को हटाकर, तो आर क्यूब इक्वल टू हो जाएगा are not into ए आ जाएगा। प्यारे बच्चों ध्यान से देखिए, R cube equal to R naught A आ जाएगा। अब अगर हम यहां से क्यूब हटा दें, यहां से क्यूब हटाएं, तो इनके पावर क्या लग जाएगा, एक बटे तीन हो जाएगा। तो आर इक्वल टू आ जाएगा are not a के पावर एक बटे क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। अगर हम बात करें कि डायरेक्टली केवल जो नाभिक की त्रिज्या होती है वो किसके ऊपर निर्भर करता है, तो जो नाभिक की त्रिज्या होगी वो नाभिक की जो त्रिज्या होगी वो अगर इस नियतांक को छोड़ दिया जाए, क्योंकि ये नियतांक सभी परमाणुओं के लिए लगेगा, तो अर्थात आर प्रोपोर्शनल ए के पावर एक बटे तीन, यानी कह सकते हैं कि जो नाभिक की त्रिज्या होती है वो वो परमाणु के द्रव्यमान संख्या के एक बटे तीन घात के समानुपाती होता है। यानी हम कह सकते हैं, ध्यान से देखिएगा, जो नाभिक की त्रिज्या होती है किसी भी परमाणु के नाभिक की त्रिज्या होगी उस परमाणु के द्रव्यमान संख्या के एक बटे तीन घात के समानुपाती होता है। इससे यह रिजल्ट निकलता है नाभिक की त्रिज्या। अगर आप चाहो प्यारे बच्चों, यहां इस फार्मूले की मदद से किसी भी नाभिक की त्रिज्या आप ज्ञात कर सकते हैं। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा। फिर हम बात करते हैं इस पे आधारित एक दो न्यूमेरिकल बात कर लेते हैं, तो आप आसानी से अगर आपके एग्जाम में पूछेगा कि नाभिक की त्रिज्या कैसे ज्ञात करेंगे तो आप जरूर उम्मीद है कि आप वहां पर लगा लेंगे।
तो गाइस ध्यान से देखिएगा, आपका पहला सवाल और दूसरा सवाल सेम जो फार्मूला आप पढ़ के आए हो उसी फार्मूले पर प्यारे बच्चों। अभी आपने फार्मूला पढ़ के आया था आर इक्वल टू क्या होता है, are not into ए के पावर एक बटे कितना होता है, तीन होता है। यही फार्मूला पढ़े थे ना, R equal to R naught A के पावर क्या होता है, एक बटे तीन होता है। चलिए ध्यान से देखते हैं क्या कह रहा है कि तेरह एक्स, एक्स कोई परमाणु है जिसके नाभिक की त्रिज्या ज्ञात करनी है प्यारे बच्चों। तो सबसे पहले हमको यहां फाइंड आउट करना था कि द्रव्यमान संख्या क्या होता है। तो प्यारे बच्चों ये वाला जो दिया है ये क्या है, द्रव्यमान संख्या होता है और ये परमाणु क्रमांक होता है। तो भैया ये द्रव्यमान संख्या ए यानी ए इक्वल टू कितना है, सत्ताईस दिया है, ध्यान से देखेंगे। और किसी भी परमाणु के नाभिक के लिए जो अनुभाविक नियतांक होता है उसकी वैल्यू तो हम जानते हैं एक दशमलव दो गुणित दस घाते माइनस पंद्रह मीटर होता है। इसको तो बदलना नहीं। अब हमको इसकी क्या ज्ञात करनी है, त्रिज्या ज्ञात करनी है। तो त्रिज्या का फार्मूला होता है are not into ए के पावर एक बटे तीन। अब are not का मान एक दशमलव दो गुणे दस घाते माइनस पंद्रह और ए, ए का मान कितना है प्यारे बच्चों, सत्ताईस के पावर एक बटे तीन। चलिए एक दशमलव दो गुणे दस घाते माइनस पंद्रह, सत्ताईस को क्या हम तीन के पावर तीन लिख सकते हैं, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस बिल्कुल लिख सकते हैं, एक बटे तीन, तीन से तीन कैंसिल, तीन के पावर एक का मतलब तीन ही होता है, तो एक दशमलव दो गुणे तीन गुणे दस घाते माइनस पंद्रह, तीन दूनी छह, तीन एक के तीन, तीन दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस पंद्रह मीटर। तो नाभिक की जो त्रिज्या आएगी वो ये आ जाएगा, नाभिक की जो त्रिज्या आएगी तीन दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस पंद्रह मीटर होगा। क्या आपको इतनी बातें समझ में आई प्यारे बच्चों? अब अगला प्रश्न क्या करा, क्रमानुसार एक और सत्ताईस द्रव्यमान संख्या वाले दो नाभिकों की त्रिज्या क्या होगी, त्रिज्याओं का अनुपात क्या होगा, ये आपका प्रश्न है प्यारे बच्चों। तो क्रमानुसार मान लेते हैं इसको हम ए वन का नाम देते हैं, यानी ये किसी कोई भी परमाणु हो जिसका द्रव्यमान संख्या ये है, और दूसरे वाले परमाणु की द्रव्यमान संख्या क्या है, ए टू है, ये दिया है। अगर मानते हैं प्यारे बच्चों कि पहले जो पहला नाभिक है, एक नाभिक की त्रिज्या आर वन है और दूसरे नाभिक की त्रिज्या क्या है, आर. नाभिक की त्रिज्या, नाभिकों की त्रिज्या, नाभिकों की त्रिज्या क्रमशः क्रमशः आर वन व are to है। नाभिकों की जो त्रिज्या है वो क्रमशः आर वन व क्या है, are to है। तो ध्यान से देखिएगा, अगर मुझे आर अनुपात निकालना है प्यारे बच्चों तो आर वन बटे are to करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अनुपात बटे का ही मतलब होता है। तो अगर हम इस फार्मूले से आर वन का मान रखें तो भाई ये नियतांक है, ये बदलेगा नहीं, बल्कि ए के बजाय क्या हो जाएगा, ए वन के पावर एक बटे तीन होगा। और अब are to की बात करेंगे तो are not नहीं रहे, वही रहेगा, बल्कि ए टू बदल जाएगा एक बटे तीन, ये ये कैंसिल होगा। ए वन का मान आपने एक माना है, एक के पावर एक बटे तीन, और ए टू को आपने माना माना है सत्ताईस के पावर एक बटे तीन। प्यारे बच्चों अभी आपने इसी को हल किया था यहां पर, तो इसकी वैल्यू तीन आई थी। तो आप चाहो तो ऐसे लग, ऊपर का मान एक आएगा चाहे जितना पावर हो, सत्ताईस को हम लिख सकते हैं तीन के पावर तीन, ये एक बटे तीन है, तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा तो एक बटे तीन। यानी इनकी जो त्रिज्याओं का अनुपात है प्यारे बच्चों आर वन अनुपाते are to, are one अनुपाते are to एक अनुपाते कितना है तीन। तो इस प्रकार प्यारे बच्चों आपका जो अनुपात है वो आ जाता है। ये रहा आपका प्रश्न नंबर दो, ये रहा आपका प्रश्न नंबर एक। इस प्रकार आप जितना इस फार्मूले पे आधारित जो भी न्यूमेरिकल पूछेगा आप उसे आसान तरीके से क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। प्यारे बच्चों मैं आपको एक सवाल और दे देना चाह रहा हूं, एक दो सवाल आपको दे रहा हूं जिसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर करेंगे। प्यारे बच्चों उम्मीद करता हूं कि सभी बच्चे इसका जवाब, इसका रिप्लाई लगाकर जरूर देंगे। प्यारे बच्चों इन्हीं इसी पे आधारित सवाल है आपका, ध्यान से देखिएगा कि अगर क्या कर दिया जाए कि कोई भी परमाणु, जैसे ध्यान से देखिएगा प्यारे बच्चों क्या होता है कि अगर जो आपका कोई भी परमाणु हो जाए वो क्या हो जाए कि जैसे कि परमाणु क्रमांक हो जाए आठ ओ सोलह, आठ ओ सोलह, आठ ओ सोलह नाभिक की क्या होगी, त्रिज्या क्या होगी, वो आपको बताना है प्यारे बच्चों। और कहां बताना है, कमेंट बॉक्स में आपको इसका रिप्लाई जरूर करना है। तो चलिए आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर तो प्यारे बच्चों आइए हम बात करते हैं नाभिक के घनत्व के बारे में। तो नाभिक का घनत्व क्या होता है कि नाभिक के द्रव्यमान और आयतन का अनुपात ही नाभिक का घनत्व कहलाता है। किसी भी पदार्थ का घनत्व होता है वो द्रव्यमान और आयतन के अनुपात के ही बराबर होता है प्यारे बच्चों। तो ध्यान से समझिएगा कि नाभिक के घनत्व को कैसे निकालते हैं, कैलकुलेट करना है नाभिक का घनत्व कितना आता है। तो ध्यान से देखिएगा कि हम करते क्या है, माना माना जो नाभिक की त्रिज्या है वो आर है, माना नाभिक की त्रिज्या आर, माना नाभिक की त्रिज्या कितनी है, आर है, त्रिज्या आर, तथा तथा द्रव्यमान संख्या, तथा द्रव्यमान संख्या ए है। माना नाभिक की त्रिज्या आर और द्रव्यमान संख्या क्या है प्यारे बच्चों, ए है। अब ध्यान से देखिएगा, मान लिए कि जो नाभिक है उसकी त्रिज्या आर है और द्रव्यमान संख्या क्या है प्यारे बच्चों, ए है, तब उस समय नाभिक का घनत्व क्या होगा। तो हम जानते हैं कि नाभिक का आयतन, अभी हम लोगों ने जानते हैं कि नाभिक का जो आयतन होता है, नाभिक का आयतन, नाभिक का आयतन जो होता है वो होता है गोले के आयतन के बराबर। तो V बराबर होता है चार बटे तीन पाई, त्रिज्या है आर, तो आर क्यूब हो जाएगा, ठीक, ये भी जानते हैं। और नाभिक की त्रिज्या भी हम लोगों ने निकाला था कि नाभिक की त्रिज्या कितनी होती है, तो नाभिक का त्रिज्या जो होगा वो ध्यान से देखिए, तो नाभिक की त्रिज्या जो होगी आर इक्वल टू होता है are not a के पावर एक बटे तीन, यही वैल्यू हम लोगों ने निकाला था। अब हमको क्या निकालना है, नाभिक का घनत्व। क्या निकालना है, नाभिक का घनत्व। तो नाभिक का घनत्व का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, नाभिक का घनत्व बराबर होगा प्यारे बच्चों द्रव्यमान बटे आयतन। घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे क्या होता है, आयतन। ध्यान से देखिएगा, घनत्व बराबर क्या होता है, द्रव्यमान बटे क्या होता है, आयतन। तो सबसे पहले हमको द्रव्यमान की जरूरत पड़ेगी प्यारे बच्चों, किसकी जरूरत पड़ेगी, द्रव्यमान का। तो द्रव्यमान कैसे निकलेगा, घनत्व गुणे आयतन। तो हम यहां पर क्या निकालेंगे, द्रव्यमान। क्या निकालेंगे, द्रव्यमान। या, या प्यारे बच्चों, ठीक, हाँ, तो द्रव्यमान निकालने, तो द्रव्यमान बराबर, अब हम करते क्या है कि जो द्रव्यमान है उसे तो हम लोगों ने द्रव्यमान को पहले ही ए माना है, द्रव्यमान संख्या को पहले ही हम लोगों ने क्या मान लिया, ए मान लिया है, तो इसको निकालने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। तो ध्यान से देखना, अब द्रव्यमान आपने ए माना है, कैपिटल ए बटे आयतन। आयतन कितना है, देखिए आयतन कितना है प्यारे बच्चों, चार बटे तीन पाई आर क्यूब। अब ध्यान से देखिए, आर का मान आप यहां से जानते हैं, आर का मान आप रख सकते हैं, तो ए बटे, फिर ये आ जाएगा चार बटे तीन, फिर पाई आर के स्थान पे हम रख सकते हैं are not a के पावर एक बटे तीन के पावर क्या है, होल क्यूब। ध्यान से देखिए अब क्या होगा, ए बटे चार बटे तीन पाई होगा, are not का क्यूब हो जाएगा प्यारे बच्चों, are not का क्यूब, और ये तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ केवल क्या बचेगा, ए बचेगा। ए से ए कैंसिल होगा और ये तीन कहाँ पहुंच जाएगा, ऊपर पहुंच जाएगा प्यारे बच्चों। तो तीन बटे चार पाई ध्यान से देखिएगा, तीन बटे चार पाई are not का क्या हो जाएगा, क्यूब। तो ये क्या आ जाएगा, नाभिक का घनत्व रो इक्वल टू आपका फार्मूला मिल जाएगा। क्या मिलेगा प्यारे बच्चों, नाभिक का घनत्व आ जाएगा रो बराबर तीन बटे चार पाई are not का क्यूब। इस प्रकार हम नाभिक का घनत्व भी कैलकुलेट कर सकते हैं। अब हम सबका वैल्यू रखकर, सबकी वैल्यू रखकर प्यारे बच्चों हम इसको आराम से हल कर सकते हैं। ध्यान से देखिए, अगर मुझे संख्यात्मक मान निकालना हुआ तो कैसे निकालेंगे, तो नाभिक के घनत्व का संख्यात्मक मान, नाभिक के घनत्व का संख्यात्मक मान, नाभिक के घनत्व का संख्यात्मक मान। तो ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, संख्यात्मक मान क्या होता है, ध्यान से देखिए। अब क्या होगा, बराबर होगा तीन बटे चार, तीन बटे चार, तो रो बराबर क्या आ जाएगा, तीन बटे चार पाई, पाई का मान कितना है, तीन दशमलव एक चार गुणे are not, तो are not का मान है प्यारे बच्चों एक दशमलव दो गुणे दस घाते माइनस पंद्रह का होल क्यूब है, होल क्यूब। प्यारे बच्चों ये हो गया आपका ये। अब जब आप इन्हें हल करोगे तो हल करने के बाद आपको टोटल आंसर जो प्राप्त होगा प्यारे बच्चों वो कितना हो जाएगा, दो दशमलव तीन गुणे दस घाते सत्रह। कितना प्राप्त होगा, दो दशमलव तीन गुणे दस घाते सत्रह। इनका द्रव्यमान का मात्रक केजी होता है और आयतन का मात्रक होता है मीटर क्यूब। तो जो आपका नाभिक का घनत्व मिलेगा वो कितना आएगा, दो दशमलव तीन गुणे दस घाते सत्रह केजी प्रति मीटर क्यूब आपको प्राप्त हो जाएगा प्यारे बच्चों। इस प्रकार आप नाभिक के घनत्व को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आप इसका चाहो तो एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा। फिर अब हम बातें करेंगे नाभिक का वर्गीकरण। तो प्यारे बच्चों हमारी नेक्स्ट टॉपिक है परमाणु की द्रव्यमान संख्या। हमारी नेक्स्ट टॉपिक क्या है प्यारे बच्चों, परमाणु की द्रव्यमान संख्या। परमाणु की द्रव्यमान संख्या क्या होता है प्यारे बच्चों, जैसे ये कोई परमाणु हो गया और ये परमाणु का क्या हो गया, नाभिक हो गया, ये कोई क्या हो गया, परमाणु हो गया प्यारे बच्चों, और ये परमाणु के अंदर क्या हो गया, नाभिक हो गया। अगर नाभिक में प्यारे बच्चों, नाभिक में अगर चार ठो प्रोटॉन और छह ठो न्यूट्रॉन है तो छह और चार दस, कितना आएगा प्यारे बच्चों, दस। यही दस ही क्या कहलाता है, परमाणु की द्रव्यमान संख्या, जिसे हम ए से व्यक्त करते हैं। क्या आप इतनी बात समझे? यानी किसी भी परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों की संख्या के योग को क्या कहते हैं, द्रव्यमान संख्या कहते हैं। इसकी परिभाषा लिख दे रहे हैं प्यारे बच्चों, किसी परमाणु के क्या, किसी परमाणु के नाभिक में, किसी परमाणु के नाभिक में प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों की संख्या के योग को प्रोटॉनों व न्यूट्रॉनों की संख्या का योग ही के संख्या का योग ही, संख्या का योग ही द्रव्यमान संख्या कहलाता है। क्या प्यारे बच्चों, द्रव्यमान संख्या कहलाता है, द्रव्यमान संख्या कहलाता है। इसे हम किससे व्यक्त करते हैं प्यारे बच्चों? ए से व्यक्त करते हैं। किससे व्यक्त करते हैं? ए से। तो ध्यान से देखिएगा, यदि पर, परमाणु की द्रव्यमान संख्या ए है तो और प्रोटॉनों की संख्या पी मान ले और न्यूट्रॉनों की संख्या एन मान ले, तो ए इक्वल टू क्या हो जाएगा? पी प्लस एन हो जाएगा, जहां पी प्रोटॉनों की संख्या, एन न्यूट्रॉनों की संख्या और ए क्या है? द्रव्यमान संख्या है। अब हम बात करते हैं प्यारे बच्चों परमाणु क्रमांक की। क्या बात करते हैं? परमाणु क्रमांक की। तो परमाणु क्रमांक क्या होता है प्यारे बच्चों? कि किसी भी परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की कुल कितनी संख्या है वही ही क्या कहलाती है, इलेक्ट्रॉनों का संख्या ही क्या कहलाता है, परमाणु क्रमांक कहलाता है। तो ये भी लिख दे रहे हैं कि किसी परमाणु में, किसी परमाणु में उपस्थित, क्या, किसी परमाणु में उपस्थित उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या ही, इलेक्ट्रॉनों की संख्या ही, किसी परमाणु में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या ही परमाणु क्रमांक कहलाती है, परमाणु क्रमांक कहलाता है। ठीक, क्या होता है प्यारे बच्चों? परमाणु क्रमांक कहलाता है। ठीक, इसे हम किससे व्यक्त करते हैं? जेड से। इसे जेड से व्यक्त करते हैं। किससे व्यक्त करते हैं प्यारे बच्चों? जेड से व्यक्त करते हैं। इस प्रकार आप परमाणु क्रमांक और परमाणु की द्रव्यमान संख्या को परिभाषित कर सकते हैं। अब हम देखिए इन सभी पर कुछ आधारित एक दो प्रश्न का अभ्यास करते हैं, जिससे कि आपका ये टॉपिक पूर्ण रूप से क्या हो जाए, क्लियर हो जाए। ध्यान से देखिए क्या करा है कि बानवे यूरेनियम दो सौ पैंतीस, बानवे यूरेनियम दो सौ पैंतीस के नाभिक में प्रोटॉन, न्यूट्रॉन व इलेक्ट्रॉनों की क्या बताना है, संख्या बताना है। तो प्यारे बच्चों हम आपको एक अजीब सा बहुत ही बढ़िया सा तरीका बता रहे हैं कि ध्यान से देखना, ये जो प्यारे बच्चों होता है, ये ये जो संख्या दी रहेगी, यहां पर जो संख्या होगी वो इलेक्ट्रॉनों की क्या होती है, संख्या होती है। कितनी, किसकी संख्या होती है प्यारे बच्चों? इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है। क्या आप इस बात को मान रहे हैं प्यारे बच्चों? इस बात को मानिए, यानी इसमें जो हम लिख देंगे इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या है, इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या है वो कितनी होगी, इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या होगी वो कितनी हो जाएगी, बानवे हो जाएगी। कितनी हो जाएगी प्यारे बच्चों, बानवे हो जाएगी। और ध्यान से देखना, अब हम क्या जानते हैं कि किसी भी परमाणु में जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं उतने ही प्रोटॉन भी होते हैं प्यारे बच्चों। अतः इलेक्ट्रॉनों की संख्या जितना है उतना प्रोटॉनों की भी संख्या होगा। तो प्रोटॉनों की भी संख्या कितनी होगी, बानवे होगा, क्योंकि जितना इलेक्ट्रॉन होता है उतना ही प्रोटॉन होता है, तभी तो परमाणु उदासीन होता है प्यारे बच्चों। तो ये हो गए। अब हमें वहां न्यूट्रॉनों की संख्या बतानी है, तो न्यूट्रॉनों की संख्या के लिए हम इस समीकरण से ज्ञात कर लेंगे। तो क्या आ जाएगा, हम जानते हैं A इक्वल टू होता है P plus N. A का मान, अब A का मान आपके पास है प्यारे बच्चों, यहां देखिए ये टोटल आपका A कहलाता है, तो A का मान कितना है 235, P का मान आपके पास है बानवे, कितना है प्यारे बच्चों बानवे, और प्लस एन, ये चीज इधर आ जाए तो कितना आ जाएगा n इक्वल टू दो सौ पैंतीस माइनस कितना हो जाएगा बानवे, घटा दीजिए, पांच में से दो घटाएंगे तीन आ जाएगा, फिर यहाँ तेरह हो जाएगा, तेरह में से नौ घटाएंगे चार, यहाँ कितना बच जाएगा एक सौ तिरालीस। यानी प्यारे बच्चों न्यूट्रॉनों की जो संख्या होगी वो कितनी आएगी, एक सौ तिरालीस प्राप्त होगा। न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी आएगी प्यारे बच्चों, एक सौ तिरालीस आएगी। कितनी आएगी, एक सौ तिरालीस। तो इस प्रकार हम किसी भी परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्ञात कर सकते हैं। अब जैसे यहां पर क्या करा कि इसमें बताओ प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों की संख्या और इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी। तो प्यारे बच्चों आप इसका, इस प्रश्न का जवाब हम इंतजार करेंगे आपके कमेंट में कि प्यारे बच्चों हम लोग इसका जवाब या आप लोग इसका जवाब कहां पर देंगे, कमेंट बॉक्स में इसका रिप्लाई जरूर करेंगे। प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉनों की संख्या आप वहां पर बताएंगे। तो प्यारे बच्चों आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा। अब हम आगे बात करने वाले हैं इस क्लास की, इस लेक्चर की लास्ट टॉपिक की, नाभिक का वर्गीकरण। तो गाइस हमारी जो नेक्स्ट टॉपिक और लास्ट टॉपिक रहने वाली है वो है नाभिकों का वर्गीकरण। प्यारे बच्चों नाभिक का वर्गीकरण प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों के आधार पर किया गया, यानी प्यारे बच्चों प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों की संख्याओं के आधार पर हम लोगों ने नाभिक को तीन भागों में क्या किया, बांट दिया। सबसे पहला आया समस्थानिक, दूसरा समभारिक प्यारे बच्चों, तीसरा समन्यूट्रॉनिक। समस्थानिक को हम आइसोटोप्स कहते हैं, समभारिक को प्यारे बच्चों हम लोग ऐसे आइसोबर्स कहते हैं, और समन्यूट्रॉनिक को कहते हैं आइसोटोन्स कहते हैं। प्यारे बच्चों तो ध्यान से समझिएगा कि समस्थानिक क्या होता है, नाम से ही आप इसको परिभाषित कर सकते हैं। समस्थानिक कहने का मतलब है कि ऐसे तत्व, ऐसे तत्व जिनके परमाणुओं के जिनके नाभिकों में जो परमाणु क्रम, क्रमांक होता है प्यारे बच्चों, अगर उनका समान हो, यानी कहने का मतलब है, पहले आप ये परिभाषा पढ़ लीजिएगा, एक ही तत्व के वे परमाणु, एक ही तत्व के वे परमाणु जिनके नाभिकों का परमाणु क्रमांक समान होता है, यानी कहने का मतलब है प्यारे बच्चों ऐसे नाभिक जिनके परमाणु क्रमांक समान होंगे, यानी वो हमारे क्या कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं प्यारे बच्चों, समस्थानिक कहलाते हैं। परंतु एक कंडीशन और है कि परंतु क्या है कि उनका जो द्रव्यमान संख्या है प्यारे बच्चों वो भिन्न भिन्न होना चाहिए, द्रव्यमान संख्या अलग अलग होना चाहिए। यानी ऐसे नाभिक जिनके परमाणु क्रमांक बराबर हो परंतु द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न हो, द्रव्यमान संख्या अलग अलग हो, वो क्या कहलाते हैं, समस्थानिक कहलाते हैं। प्यारे बच्चों एक बात और ध्यान से समझिएगा कि अगर समस्थानिक जो होगा, अगर समस्थानिक की खास बातें क्या होती हैं प्यारे बच्चों, सबसे पहला कि ये आवर्त सारणी में एक ही स्थान पे सभी लोग पाए जाएंगे, एक ही स्थान पे सभी पाए जाएंगे। क्यों सभी लोग एक ही स्थान पे पाए जाएंगे, क्यों? क्योंकि इनका परमाणु क्रमांक क्या है, समान है प्यारे बच्चों। तो परमाणु क्रमांक समान है, इस कारण ये सभी लोग एक ही स्थान पे पाए जाएंगे। जैसे आप देख सकते हैं सत्रह सी एल पैंतीस और सत्रह सी एल सैंतीस, यानी इन दोनों को आप देख पा रहे होंगे, तो इनका जो ये परमाणु क्रमांक है प्यारे बच्चे, यहां से लेके यहां तक की जो है ये दोनों सेम है, परंतु ये द्रव्यमान संख्या दोनों का क्या है, अलग अलग है, इसलिए ये समस्थानिक कहलाते हैं प्यारे बच्चों। और समस्थानिक की खास बात ये होती है कि इनकी इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होती है, समान होती है। इलेक्ट्रॉनों की संख्या दोनों परमाणु, दोनों नाभिकों में इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी, समान होगी। और जब इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होगी तो रासायनिक गुण भी इनके क्या होंगे, सेम टू सेम होंगे, यानी जो इसका रासायनिक गुण होगा वही इसी का अगले का भी रासायनिक गुण होगा। परंतु प्यारे बच्चों ये द्रव्यमान संख्या इसका भिन्न है, इसका द्रव्यमान संख्या प्यारे बच्चों भिन्न है, और द्रव्यमान संख्या भिन्न है तो भौतिक गुण दोनों का अलग अलग होगा प्यारे बच्चों। इस बात को ध्यान से देखिएगा। यहां देखिए, अगर आप देख पा रहे होंगे प्यारे बच्चों तो ये परमाणु क्रमांक जो है तीनों के आपस में बराबर है, परंतु जो द्रव्यमान संख्या है प्यारे बच्चों वो दो तीनों के आपस में अलग अलग है, इसीलिए ये तो क्या है आपके आइसो, आपके क्या है प्यारे बच्चों, समस्थानिक है। समस्थानिक की दो खास बातें भैया, इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है, इसीलिए तो रासायनिक गुण आपस में बराबर होते हैं तीनों के, और द्रव्यमान संख्या अलग अलग है इसलिए भौतिक गुण अलग अलग होता है।
और आवर्त सारणी में ये एक ही स्थान पे पाए जाएंगे प्यारे बच्चों। तो अब आप परिभाषा आप देख सकते हैं, एक ही तत्व के वे परमाणु जिनके नाभिक का परमाणु क्रमांक समान हो लेकिन द्रव्यमान संख्या प्यारे बच्चों अलग अलग हो, वो क्या कहलाते हैं? समस्थानिक कहलाते हैं। आप एग्जाम्पल देख सकते हैं प्यारे बच्चों, एग्जाम्पल जरूर याद रखिएगा क्योंकि आपके प्रश्न में पूछ सकता है कि समस्थानिक के किन्हीं दो उदाहरण को देकर समझाइए, तो इस प्रकार आप देख सकते हैं। फिर अगला आता है प्यारे बच्चों समभारिक। क्या आता है? समभारिक। समभारिक क्या होता है? विभिन्न तत्वों के, मतलब इस बार एक ही तत्व नहीं है, विभिन्न तत्वों के, अलग-अलग तत्वों के, कई प्रकार के तत्व हो प्यारे बच्चों, तो विभिन्न तत्वों के परमाणु जिनके नाभिक में प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों की संख्या का जो योग होता है, या हम कह दें प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों की कुल संख्या समान हो, वो क्या कहलाता है? समभारिक कहलाता है। प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों को मिलाकर हम कहते हैं न्यूक्लियन। क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? न्यूक्लियन कहते हैं। इस बात को ध्यान से समझिए। न्यूक्लियन, न्यूक्लियन, न्यूक्लियन क्या होता है प्यारे बच्चों? प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों का योग ही न्यूक्लियन कहलाता है। यानी विभिन्न तत्वों के, अलग-अलग तत्वों के वे सभी परमाणु जिनके नाभिक में न्यूक्लियनों की संख्या आपस में समान हो, न्यूक्लियनों की संख्या बराबर हो, प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों की योग बराबर हो, तो प्यारे बच्चों वो समभारिक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? समभारिक कहलाते हैं। आप यहां पर देखिए इनके परमाणु क्रमांक अलग-अलग हैं, इनके परमाणु क्रमांक अलग हैं, परंतु जो द्रव्यमान संख्या है प्यारे बच्चों वो अलग-अलग, द्रव्यमान संख्या जो है वो आपके सेम टू सेम डिट्टो वाले हैं। यहाँ पर भी देखिए द्रव्यमान संख्या यानी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, यहाँ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन बैठे हैं, यहाँ भी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों का योग जब समान होता है प्यारे बच्चों तो वो क्या कहलाता है? समभारिक कहलाता है प्यारे बच्चों। इस बात को आप ध्यान से समझिएगा। अब हम बातें करेंगे अगला समन्यूट्रॉनिक की। समन्यूट्रॉनिक क्या होता कहता है प्यारे बच्चों? अलग अलग तत्व के वे सभी परमाणु, अलग अलग तत्व के वे सभी परमाणु जिनमें केवल न्यूट्रॉनों की संख्या समान हो, प्रोटॉन इलेक्ट्रॉनों की संख्या नहीं करा, केवल न्यूट्रॉनों की संख्या अगर बराबर है तो वो समन्यूट्रॉनिक कहलाते हैं। समन्यूट्रॉनिक का मतलब प्यारे बच्चों न्यूट्रॉनों की संख्या क्या हो? समान हो। एग्जाम्पल देखिए, यहां हाइड्रोजन का लिया गया, हीलियम का लिया गया है प्यारे बच्चों। यहां पर आप देखिए ये संख्या बताती है इलेक्ट्रॉनों की संख्या और इस जो ऊपर संख्या है प्यारे बच्चों वो बताती है द्रव्यमान संख्या। तो इस वाले संख्या में से इसे घटा दो, इसमें से ये घटा दो तो आपको न्यूट्रॉन की संख्या मिल जाएगी। देखो तीन में से एक घटाओगे प्यारे बच्चों, तीन में से एक घटाओगे दो आएगा, चार में से दो घटाओगे तो दो आएगा। तो यहां भी न्यूट्रॉनों की संख्या दो, यहां भी न्यूट्रॉनों की संख्या क्या आई है, दो आया है। तो बताओ ये समन्यूट्रॉनिक हुए क्यों? क्योंकि न्यूट्रॉनों की संख्या सेम टू सेम है। अब आओ, मैंने बताया ना ऊपर वाली संख्या में से नीचे घटा दो तो सात माइनस तीन करोगे चार आएगा, आठ माइनस चार करोगे तो चार आएगा। बताओ प्यारे बच्चों, यहाँ भी न्यूट्रॉन यहाँ भी न्यूट्रॉन, तो न्यूट्रॉनों की संख्या दोनों जगह सेम हुई, तो न्यूट्रॉनों की संख्या जब दोनों जगह सेम हुई तो ये समन्यूट्रॉनिक कहलाता है। प्यारे बच्चों अब इसी प्रकार आप यहाँ पर बताइएगा कि इसकी न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी आएगी, या ये समन्यूट्रॉनिक है या नहीं है, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा। तो प्यारे बच्चों आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा। I hope कि आपको आज की क्लासेस में मैंने जितनी टॉपिक बताई है सारी चीजें आपको समझ में आई होगी। प्यारे बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय Bharat। Thank you all dear student.